हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सभी? आज हम देखने जा रहे हैं class 8 civics का chapter understanding our criminal justice system. इस क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की इस पूरी कहानी के अंदर आज हम पहुंच चुके हैं इसके अंतिम उड़ाव के ऊपर। मतलब आज हम देखने जा रहे हैं इसका लास्ट टॉपिक जिसका नाम है Fair Trial. अब ये Fair Trial क्या होता है सर? फेयर एंड लवली ऐसा कुछ बताने वाले हो क्या? नहीं बच्चों, फेयर एंड लवली जैसा कुछ भी नहीं है। देखो Fair Trial क्या होता है, जैसा कि आपको है ना मना किया गया है कि आप है ना सात बजे के बाद टीवी नहीं देखेंगे, ठीक है। घर में रात को सात बजे के बाद आप टीवी नहीं देखेंगे, सात बजे के बाद आप लेट सपोज या तो पढ़ोगे या आप सो जाओगे, ठीक है। आपके घर में आप दो भाई हो, ठीक है, और एक जो भाई है वो बड़ा है, एक भाई है जो छोटा है। तो बड़ा भाई जो है वो रात को लेट सपोज आज के दिन सात बजे तक, सात बजे के बाद भी टीवी देख रहा था। मम्मी आई, मम्मी ने एकदम अच्छे से डांटा, एकदम अच्छे से उसको डांट लगाई और कहा कि चलो अब जाओ पढ़ने लग जाओ या फिर सो जाओ, ठीक है। इसी जगह अगले दिन हम बात कर लेते हैं कल की। कल क्या होता है कि आपका जो छोटा भाई होता है वो भी सात बजे के बाद है ना टीवी देखने लग जाता है, पर मम्मी उसे कुछ कहती नहीं है। तो आपके मन में एक क्वेश्चन आता है कि कल मैं भी सात बजे के बाद टीवी देख रहा था तो मुझे तो डांट पड़ गई, पर उसने सात बजे के बाद टीवी देखा तो उसे डांट नहीं पड़ी, तो क्या ये मेरे साथ गलत हुआ? तो ऐसे में ये सारे क्वेश्चन आपके दिमाग में आएंगे, आप सोचेंगे कि ये तो गलत है। तो गलत है का मतलब क्या है? मजा तो जब आता ना कि जब उसको भी डांट पड़ती। आप क्या चाहोगे कि मुझे अगर डांट पड़ी है आज तो कल अगर वो ऐसा करेगा तो उसे भी मेरे जितनी ही डांट पड़नी चाहिए, तब मैं ये मानूंगा कि हाँ हम दोनों को एकदम इक्वली ट्रीट किया गया है, ठीक है। अब बात आती है कि सर ये तो आप हमारे घर की पोल खोल रहे हो, अब इस टॉपिक के अंदर ये चीज कहां से इंक्लूड होती है? तो देखो Fair Trial हम कहां देखने जा रहे हैं, हम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर Fair Trial को देखने जा रहे हैं। ट्रायल जब शुरू होता है तो ट्रायल में बच्चों दो पार्टी होती है, एक पार्टी ए होती है, एक पार्टी बी होती है। जैसे कि आप घर में दो भाई होते हो, पार्टी ए और पार्टी बी, ठीक है। जब भी ट्रायल चलता है तो उस दौरान पार्टी ए और पार्टी बी को ऐसा ही लगना चाहिए कि हमारे साथ कोई भी है ना अन्याय नहीं हुआ है। मतलब अगर गलती अगर ए की है तो ए को उसकी पनिशमेंट मिली है, गलती अगर बी की है तो बी को उसकी पनिशमेंट मिली है, तभी दोनों जाके पार्टी सेटिस्फाई होगी, तभी दोनों पार्टी कहेगी हाँ हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम जो जिसके आशान्वित थे, मतलब बेसिकली जो हमें होप थी वही हमें मिल चुका है, ठीक है। अब ऐसे में हुआ क्या, एक आपको Fair Trial मिला। Fair Trial कब मिलेगा? जब दोनों ही पार्टी को यह लगेगा कि उन दोनों ही पार्टी के साथ किसी भी तरीके का अन्याय नहीं हुआ है। तो अब वह अन्याय, इनजस्टिस जो है, उसे हम समझेंगे Fair Trial के अंदर। देखो बच्चों, इसके लिए एक स्टोरी हम लेते हैं जो हम अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुके हैं, और यह थी फिक्शनल केस जो हमने शांति का एक केस पढ़ा था ना, उसके बारे में। अब यह जो शांति का केस था ना, वो हमने क्या देखा था कि पुलिस आती है, शांति को पकड़ के ले जाती है, उसके ऊपर केस चलता है, लॉयर जो होता है वो ऐसा कोई एविडेंस दे नहीं पाता जिससे शांति को दोषी ठहराया जा सके, और इन दी एंड जो होता है शांति को छोड़ दिया जाता है और शांति का यह बताया जाता है कि शांति ने कोई भी क्राइम नहीं किया था, ठीक है। तो यह तो बड़ा स्मूथली चल गया, पर क्या हमेशा ऐसा चलता है? अरे इंडिया है, यहाँ पे ऐसा नहीं चलता है, ठीक है। अब होता क्या है कि कई केसेस में जो थोड़ी सिचुएशंस होती है ना वो चेंज भी हो जाती है, ठीक है।
अब सिचुएशन चेंज हो जाती है वो तो ओके है, ठीक है, बट इंडिया के अंदर एक सबसे है ना प्रोमिनेंट चीज दी गई थी, उसका नाम था Fair Trial. अब ये जो Fair Trial है वो यह कहता है कि किसी भी पार्टी के साथ इनजस्टिस नहीं होना चाहिए। अगर उसका कोई केस है, उसका ट्रायल चल रहा है, तो उस केस, उस ट्रायल के रिगार्डिंग उसे हमेशा ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट किया जाए ताकि वो अपने आप को निर्दोष साबित कर सके, ठीक है। आ, पर अब हम कैसे मान लें, अब कोई ऐसी सिचुएशन भी तो हमारे सामने होनी चाहिए, कुछ ऐसे एग्जाम्पल हमारे सामने होने चाहिए जो हमें बताएंगे कि आखिर ऐसा कौन सा सिनारियो होगा जिस सिनारियो में हम ये मान लेंगे कि हमारे पास Fair Trial नहीं है, ठीक है। अब ये फ्री लिख दिया है गलती से, ये टीम <laughs> चलो छोड़ो, अभी यहाँ पे लिखना है Fair Trial, यहाँ पे फ्री ट्रायल लिखा हुआ था, ठीक है। तो हम देखते हैं कि आखिर Fair Trial हम कब किसी ट्रायल को नहीं कहेंगे, ठीक है। नहीं का याद रखना, if the court did not give a copy of charge sheet and statements of a witnesses to Shanti. अगर क्या होता कि शांति को ना ही तो विटनेस प्रोवाइड किए जाते, ना ही शांति को चार्जशीट प्रोवाइड की जाती, उसको बोला जाता कि ऐसा कुछ तो है ही नहीं, आपके खिलाफ है ना केस आ, आ चुका है, अब अगला केस आने के कारण अब आपको ये चीजें दे ही दी जाएगी, तो क्या ये सही होता? क्या शांति बिना किसी विटनेस के, बिना किसी चार्जशीट के क्या अपना केस जो है फाइट कर पाती? वो अपना केस कभी फाइट कर ही नहीं पाती, क्योंकि उसके पास ना ही एविडेंस, ना ही विटनेस, ना ही उसके पास किसी भी तरीके की चार्जशीट के उसके ऊपर चार्जेस क्या-क्या लगे हैं, उसको इस बारे में पता ही नहीं चलता, तो वो केस किस बिहाफ पे लड़ती, ठीक है। तो पहली ये सिचुएशन आ गई जिसमें हम किसी भी ट्रायल को अनफेयर ट्रायल कहेंगे। फिर हम बात कर सकते हैं he held a trial in a secret location, neither the Shanti nor the Sushil were present. अगर क्या होता कि ट्रायल एक ऐसी जगह पे एकदम सीक्रेट, एकदम अंडरग्राउंड सिचुएशन में एक ऐसी जगह पे चल रहा होता जहां पर ना ही तो शांति होती ना ही सुशील होती, मतलब सुशील होता, तो अब ऐसे में वह जो जगह होती वहां पे कन्विक्ट जो थे, मतलब बेसिकली जिनको माना जा रहा था कि कन्विक्ट है, इन लोगों ने ही अपराध किया है, इन्होंने ही क्राइम किया है, मतलब शांति है उसी ने ही क्राइम किया है, तो ऐसी सिचुएशन में उसका भी तो कोर्ट में उस समय जिस समय उस पर केस चल रहा है उस समय उसका प्रेजेंट होना जरूरी है। पुरानी मूवीज के अंदर देखा होगा ना, ये एकदम मुंह ढक के एकदम यूं बांध के काले कपड़े से फिर लेके जाते हैं एकदम कोर्ट के अंदर, फिर उसके ऊपर है ना बेसिकली वो पूरा केस चलता है, पूरा ट्रायल चलता है। तो ऐसा, पर अगर ऐसा ना हो तो, तो ऐसा नहीं होगा तो क्या हम कह पाएंगे कि वो एक Fair Trial है? तो ऐसी सिचुएशन में जहां पे जिस व्यक्ति ने क्राइम किया है वह प्रेजेंट नहीं होगा और उसके प्रेजेंट ना होने के बाद भी उसके ऊपर केस चलाया जा रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि वो किसी तरीके का अनफेयर ट्रायल है। या तो शांति, सुशील, सुशील उसका भाई था, ठीक है। अब हम बात करते हैं did not give Shanti lawyer, और अगर शांति ने क्या कहा था कि ना तो मेरे पास पैसा है, ठीक है, तो ऐसे में शांति ने कहा पैसा है नहीं तो कोर्ट में, और बेसिकली मेरे पास लॉयर भी नहीं है, तो जो कोर्ट होता है वो उसे क्या प्रोवाइड कराता है, एक लॉयर प्रोवाइड कराता है। अगर लॉयर प्रोवाइड नहीं कराता तो क्या वो केस लड़ पाती? वो अपना केस नहीं लड़ पाती। तो यह भी एक अनफेयर सिचुएशन होती। The advocate Roy was not given enough time to question the witnesses of the prosecution such as the Mr. Shinde and the instead of already decided the Shanti guilty. अब होता क्या कि कोर्ट कह देते कि हाँ जो बेसिक शांति को लॉयर प्रोवाइड कराया गया है ना, कौन, एडवोकेट रॉय, उसे है ना टाइम नहीं दिया जाएगा, जो आपको करना है पांच मिनट के अंदर कर लो, पांच मिनट में मैगी नहीं बनती एक टाइम में, उसे कह दिया जाता है कि आप पांच मिनट में जो भी आपको पूछताछ करनी है ये मिस्टर शिंदे मिसेस शिंदे से कर लो, उससे ज्यादा आपके पास टाइम नहीं है। तो ऐसे में एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया ना। अब क्या एडवोकेट रॉय हो सकता है कि वो पांच मिनट के अंदर अपना सारा जितना भी उसे विटनेस या जो भी अपना एविडेंस उससे निकलवाना था, उसके मुंह से कुछ कहलवाना था, वो कहलवा पाता? नहीं कहलवा पाता। तो ऐसी सिचुएशन में हम देखते हैं कि यह भी एक अनफेयर ट्रायल होता। पर क्या इंडिया के अंदर ऐसा होता है? नहीं बच्चों, इंडिया में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये सारी जो अनफेयर वाली जो सिचुएशन थी ना, अनफेयर ट्रायल वाली, वो इंडिया के अंदर फॉलो नहीं की जाती है। क्यों नहीं की जाती है? तो देखो हमारे पास है आर्टिकल 21, और आर्टिकल 21 ये कहता है कि हमारे पास है राइट टू लाइफ। अब यह जो राइट टू लाइफ है मतलब हमारे पास जीवन का अधिकार है, जीने का अधिकार है। ये जीने का अधिकार हमें कहता है states that person's life and liberty can be taken away only by a following reasonable and just legal procedure. तो इसमें कहा गया है कि अगर किसी भी पर्सन की आपको लाइफ लेनी है, मतलब उसको बेसिकली किसी भी तरीके से आपको पनिशमेंट देनी है, पनिश करना है, तो उसके लिए एक रीजन होना चाहिए और साथ ही साथ एक लीगल प्रोसीजर होना चाहिए जो आपको फॉलो करना पड़ेगा। अब जैसे कि हम शांति के केस के बारे में बात कर रहे थे, तो शांति के केस के ऊपर हम वापस से आते हैं कि क्या शांति का केस वाकई में फेयर था भी कि नहीं। तो देखो अभी तक तो हमने सिचुएशन देखी थी कि क्या होता है, ये अगर हुआ होता, ये हुआ होता, पर ऐसा तो कुछ हुआ नहीं था ना। शांति को कुछ ऐसी चीजें प्रोवाइड की गई थी जिससे उसने अपने केस को बड़ा ही स्ट्रांग बना लिया था और इजीली तो नहीं कह सकते, पर हाँ कहीं ना कहीं उसको एक सपोर्ट मिल गया था, जिस सपोर्ट के कारण वो अपने इस केस को विन कर पाई। तो देखो वो सपोर्ट ये था कि शांति को है ना चार्जशीट प्रोवाइड कराई गई थी, साथ ही साथ उसके सभी सारे जो भी एविडेंसेस थे उसके अगेंस्ट में वो सारे उसे प्रोवाइड किए गए थे, ताकि वो है ना बता सके कि क्या वाकई में यह सारे चार्जेस सही है भी कि नहीं है। ठीक है, वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकती थी। The trial was held up in a open court in a public view. जो ट्रायल था ओपन कोर्ट में हुआ था, पब्लिक व्यू, जहां पे सुशील भी आया था। मतलब कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि ओपन कोर्ट की वजह से एक ट्रांसपेरेंसी रही थी और ट्रांसपेरेंसी जो है वो बताती है कि ये एक Fair Trial है। The trial was held in the presence of the accused, और उस समय जो बेसिकली अक्यूज्ड है, अक्यूज्ड कौन, शांति, शांति भी उस समय वहां पे प्रेजेंट थी। Shanti was defended by a lawyer. अब जो शांति है ना, शांति के पास तो लॉयर भी था, और वो जो लॉयर था वो कौन था, एडवोकेट रॉय थी। अब जो एडवोकेट रॉय थी was given an opportunity to cross examine all the prosecution witnesses and present witnesses in Shanti's defence.
जो एडवोकेट रॉय थी ना, उस एडवोकेट रॉय को क्रॉस एग्जामिन करने का भी टाइम मिला था कि हाँ आप इजीली जितने भी आपको क्वेश्चन पूछना है ना वो पूछ लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आपको लगता है कि बेसिक ये जितने भी है ना प्रोसिक्यूशन विटनेस दे रहा है, बेसिक जितने भी उसने एविडेंस दिए हैं वो गलत है, तो आप उसके लिए क्वेश्चनिंग कर सकते हो, कोई गलत वाली बात नहीं है। जज assume her to be innocent. जज ने है ना केस शुरुआत होते ही उसे इनोसेंट समझ लिया था। इनोसेंट का मतलब क्या होता है कि बेसिक उसे ये देखा गया कि यह तो इनोसेंट है, तो अगर उसके अगेंस्ट में, अगर उसकी जो मेंटेलिटी उसने बना ली है, अगर उसके अगेंस्ट में एक भी पॉइंट जाता है तो वो उस बारे में सोचेगा कि हाँ हो सकता है कि शायद इसने कोई ना कोई गलती करी हो। It was the responsibility of the prosecution to prove beyond reasonable doubt that Shanti was guilty. तो ऐसे में कई सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है प्रोसिक्यूशन के समय में देखी गई, कई सारी ऐसी चीजें देखी गई, कई सारे ऐसे रीजनेबल डाउट देखे गए, जिससे हमें यह पता पड़ा कि जो शांति है ना वो गिल्टी नहीं है। ठीक है, बेसिक ये सारी चीजें हमें देखने को मिली। For a trial to be fair, जज, prosecutor, defence lawyer, police have different role to play. तो जब भी एक fair trial चलेगा तो उस fair trial के अंदर जज, प्रोसिक्यूटर, डिफेंस लॉयर, पुलिस, इन सभी का एक इंपॉर्टेंट रोल होगा और जरूर है कि ये अपने जो रोल है उसे अच्छे से प्ले करे, तभी जाके हम उस ट्रायल को Fair Trial कह पाएंगे। They all need to work to ensure that every citizen, irrespective of their caste, class, religion, gender, base, ideological backgrounds, gets a fair trial when they accused. देखो होता क्या है ना कि अगर किसी भी पर्सन को एक्यूज बनाया गया है, दोषी बताया गया है, तो उसके पास चांस होना चाहिए कि वो अपने आप को निर्दोष साबित कर सके, एक्विटेड साबित कर सके, उसको एक्विटेड करा जा सके, भले ही उसकी कोई भी class, caste, gender, religion, ideology कुछ भी क्यों ना हो, पर अगर वो इंडिया का सिटीजन है तो उसे ये सारी चीजें प्रोवाइड कराई ही कराई जाएगी। क्यों कराई जाएगी? क्योंकि हमारा आर्टिकल 21 हमारे पास है। तो बच्चों आज के इस वीडियो के अंदर इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी नया डिस्कशन होता है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो इन्हें लाइक करें, कमेंट करें और साथ ही साथ आप SUBSCRIBE कर सकते हैं scoreshala के यूट्यूब चैनल को। Thank you.